हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं LITTLE TIGER BIG TIGER। एक माँ बाघिन अपने छोटे बच्चे के साथ एक नदी के निकट एक छायादार जंगल में रहती थी। जब माँ बाघिन शिकार करती थी, उसका बच्चा उसके पास ही रहता था। एक रात माँ बाघिन थकी हुई थी और उसकी आंखें बंद थी। तभी बाघिन के बच्चे ने एक छोटा मेंढक देख लिया और उस पर झपट पड़ा, लेकिन मेंढक फुदक कर दूर भाग गया। उसने मेंढक का पीछा किया और उसे पकड़ लिया और उसे अब माँ को दिखाने के लिए मुड़ा, लेकिन वह उसे कहीं दिखाई नहीं दी। अपनी माँ की जगह पर उसने बहुत बड़े बाघ को अपने पास खड़े हुए देखा। बाघिन का बच्चा डर गया, वह न छिप सका न ही भाग सका। बाघ उसके पास आ गया। उसी समय माँ बाघिन जोर से दहाड़ने लगी। बाघ चला गया। माँ बाघिन को जोर की दहाड़ लगाना पसंद था, जिसके कारण अन्य सभी जानवर उससे दूर रहते थे। बाघ के बच्चे को भी दहाड़ना पसंद था, लेकिन वो छोटा था और इसलिए जंगल के दूसरे जानवर उससे जरा भी नहीं डरते थे। फिर एक ऐसा साल भी आया जब छोटा बाघ का बच्चा एक पूरा विकसित बाघ बन गया। जब भी वह दहाड़ लगाता था, जंगल के सभी जानवर डर जाते थे। वे उससे काफ़ी दूर रहते थे। अपनी जोर की दहाड़ सुनकर वह स्वयं एक बड़े बाघ की तरह मुस्कुराया। Let's discuss the question answers now. Where did the mother tiger and her small tiger cub live? They live near a river. What did the mother tiger hunt when the sky was dark? Deer and pigs. What did the tiger cub catch one night? She caught a frog. What happened to the little tiger cub when he chased the frog? When the little tiger cub chased the frog, a big tiger came near him, but his mother saved him. So that's all from this chapter. See you in my next video. Goodbye.